Yamaha की RX 100 के न्यू मॉडल का इंडिया में लॉन्च होना बिल्कुल ऑफिशियली कंफर्म हो गया है। जैसे Yamaha अपनी सभी बाइक्स को टाइम टू टाइम अपग्रेड करती रहती है, क्योंकि Yamaha ने आर वन फाइव को भी अपग्रेड कर दिया है, एम टी फिफ्टीन को भी अपग्रेड कर दिया है और अब बहुत जल्द F G S V three का भी नया model F G S V four भी आएगा। और उसी तरीके से Yamaha अब अपनी RX 100 के ऊपर भी काम कर रही है। Yamaha की research and development team RX 100 के न्यू मॉडल के ऊपर काम कर रही है, जिसका इंडिया में लॉन्च होना ऑफिशियली कंफर्म हो गया है। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yamaha की RX 100 upcoming bike के बारे में। ये बाइक कब तक मार्केट में आएगी, कैसे बाइक के अंदर फीचर्स होंगे, कैसा बाइक के अंदर इंजन होगा, RX 100 की सभी डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। और आपको अगर इस न्यूज़ का सोर्स जानना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाके देख सकते हो। ये बिल्कुल एक ऑफिशियल अपडेट है जो Yamaha की तरफ से ही रिवील किया गया है। RX 100 अपने टाइम की one of the most desired bike रही है, क्योंकि उस बाइक के अंदर 2 स्ट्रोक एयर कूल्ड इंजन था जिसकी पावर थी 11 PS और टॉर्क आउटपुट थी 10.39 न्यूटन मीटर की। बाइक के अंदर ड्रम ब्रेक्स थे, 10 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी थी, लेकिन बाइक की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। 100 सीसी सेगमेंट के अकॉर्डिंग बाइक की परफॉर्मेंस बहुत अमेजिंग थी और बाइक का 2 स्ट्रोक इंजन काफ़ी ज़्यादा फेमस था उस टाइम पे। इसी वजह से ये बाइक उस टाइम पे इंडिया की one of the most desired bike रही है। और अभी Yamaha इंडिया के जो चेयरमैन है उन्होंने ऑफिशियली रिवील किया है कि RX 100 Indian two wheeler market में कमबैक करेगी, क्योंकि Yamaha ने अभी तक RX 100 के नेम को किसी भी बाइक में यूज नहीं किया है। लेकिन RX 100 का नया मॉडल मार्केट में आएगा तो इस बाइक को बी एस सिक्स नॉर्म्स को फॉलो करना पड़ेगा। और RX 100 से हमें इंडियंस के काफ़ी सारे सेंटिमेंट्स जुड़े हुए हैं, क्योंकि RX 100 का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा था, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी थी और बाइक की साउंड तो काफ़ी ज़्यादा ही अच्छी थी। बात करें RX 100 के न्यू मॉडल के बारे में तो इस बाइक के अंदर हमें 100 सीसी का इंजन देखने को नहीं मिलेगा। बाइक में या तो 125 सीसी का इंजन होगा जो आजकल Yamaha के स्कूटर्स के अंदर आता है, या फिर बाइक के अंदर एक 300 सीसी का इंजन भी हो सकता है या फिर 350 सीसी का इंजन भी हो सकता है, क्योंकि Yamaha ने अभी तक ये ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है कि बाइक में 125 सीसी का इंजन आएगा या फिर 300 सीसी का इंजन आएगा। और ना ही अभी तक ये कंफर्म है कि बाइक के अंदर लिक्विड कूल्ड इंजन होगा या फिर एयर कूल्ड इंजन होगा या ऑयल कूल्ड इंजन होगा। लेकिन ये कंफर्म है कि इस बाइक के अंदर हमें काफ़ी अच्छा प्योर रेट्रो डिज़ाइन और स्टाइल देखने को मिलेगा। बाइक के लुक्स, डिज़ाइन और स्टाइल काफ़ी हद तक Yamaha की XSR सीरीज से ही इंस्पायर्ड होंगे। बाइक में फ्रंट में एलईडी हेडलाइट देखने को मिलेगी जो कि राउंड शेप की होगी। राउंड शेप टर्न इंडिकेटर्स देखने को मिलेंगे। बाइक का डिज़ाइन और स्टाइल XSR सीरीज के जैसा ही होगा। बाइक में round shaped LED tail light होगी और राउंड शेप का ही इंस्ट्रूमेंट कंसोल होगा जो एनालॉग प्लस डिजिटल टाइप का भी हो सकता है और एक LCD fully digital instrument console भी हो सकता है। या फिर Yamaha इस बाइक के अंदर XSR 125 और XSR 155 वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी ऑफर कर सकती है। लेकिन बाइक का प्राइस डिपेंड करेगा बाइक के इंजन के ऊपर। अगर इस बाइक के अंदर 125 सीसी का एयर कूल्ड इंजन आता है तो फिर बाइक का प्राइस 1 लाख रुपए के आसपास होगा। लेकिन अगर बाइक में लिक्विड कूल्ड इंजन आता है तो फिर बाइक का प्राइस 1,20,000 या फिर 1,30,000 के आसपास होगा। और मोस्ट प्रोबेबली इस बाइक के अंदर हमें 125 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा जिसकी पावर होगी 11 टू 12 PS के आसपास और टॉर्क आउटपुट होगी 10 न्यूटन मीटर के आसपास। बाइक के अंदर 5 स्पीड ट्रांसमिशन भी हो सकती है और 6 स्पीड गियर बॉक्स भी हो सकता है। और लॉन्च के बारे में अगर बात करें तो Yamaha इस बाइक को 2023 में या फिर 2024 में लेके आएगी। लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल कंफर्म हो चुका है कि Yamaha RX 100 को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में ऑफिशियली लॉन्च करने वाली है, जिसके ऊपर Yamaha की research एंड डेवलपमेंट टीम काफी टाइम से काम कर रही है। सो अगर आप Yamaha की RX 100 new bike का वेट कर रहे हो तो comment बॉक्स में जरूर बताना। सो इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना। चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.